आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। आज मिक्स प्रश्नों की ये श्रृंखला में आ, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आपके साथ मैं डिस्कशन करने वाला हूँ। आप लोग सब ध्यान से सारे प्रश्नों को बनाइएगा और ऐसे लोग जो चैनल पे नए आए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। Telegram का जो ग्रुप है उसको ज्वाइन कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों ग्रुप का लिंक दिया है, दोनों को ज्वाइन कर लीजिएगा। और अब मैं शुरू करता हूँ पहले नंबर के सवाल से। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने पूछा है, बायोगैस एवं संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी का प्रमुख घटक है। The major component of biogas and compressed natural gas is methane है, ब्यूटेन है, आइसोब्यूटेन है, फिर प्रोपेन है। इसका आंसर कीजिएगा। ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। तो बायोगैस एवं संपीड़ित प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मीथेन। इसको ध्यान रखेंगे आप लोग। और जैसे ही मीथेन की बात करते हैं तो मीथेन सबसे सरल क्या है? हाइड्रोकार्बन है। हाइड्रोकार्बन है जिसमें एक कार्बन का परमाणु और चार हाइड्रोजन परमाणु यानी कि सी एच फोर इसका रासायनिक सूत्र हो जाता है। तो कार्बन एक और चार हाइड्रोजन परमाणु होता है। इसी कारण से सबसे सरल हाइड्रोकार्बन मीथेन को कहा गया। इसको याद रखिएगा। ज्वलनशील गैस है, इसका उपयोग दुनिया भर में ईंधन के रूप में किया जाता है। और इसके अलावा अलावे जो मीथेन है वो एक शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस है, इसको याद रखिएगा। जो ग्लोबल वार्मिंग की बात होती है, उस ग्लोबल वार्मिंग में अगर आप देखें तो पिछले 20 साल के दौरान कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में जो मीथेन है उसका जो उत्सर्जन है वो 80 गुना ज़्यादा अधिक है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे। इसके अलावा मीथेन के जो सामान्य स्रोत है वो तेल और प्राकृतिक गैस प्रणाली हो जाता है। कृषि की जो गतिविधियां होती है उससे मीथेन निकल जाता है। कोयले का खनन हो जाता है ना, या अपशिष्ट हो जाता है, उससे मीथेन का उत्सर्जन होता है। तो इसको आप लोग जरूर से ध्यान में रखेंगे। ये सारी की सारी जो बातें हैं मैंने आपको बताई है। नेक्स्ट है, किस पंचायती राज संबंधी समिति ने द्विस्तरीय ढांचे की सिफारिश की थी, है ना? बलवंत राय मेहता समिति, अशोक मेहता समिति, पीवी के राव समिति, एल एम सिंघवी समिति। आंसर कीजिएगा। इसका उत्तर है ऑप्शन बी अशोक मेहता समिति। अशोक मेहता समिति का जो गठन हुआ था वो 1977 में किया गया था, अशोक मेहता की अध्यक्षता में किया गया था और इसकी जो नियुक्ति की गई थी वो जनता पार्टी की सरकार के समय की गई थी। उस समय जनता पार्टी का शासन था भारत में, याद रखेंगे आप लोग। और बलवंत राय मेहता समिति जो पहले बनी थी उसकी सिफारिशों पर जो पंचायती राज की स्थापना की गई तो उसमें बहुत सारी जो विसंगतियां हैं वो पाई गई। तो इसी के बाद अशोक मेहता समिति का गठन किया गया था कि वो अब अपना समीक्षा करे कि कहाँ तक पंचायती राज प्रणाली सफल रही है। तो उसी अध्ययन के दौरान अशोक मेहता समिति अपने रिपोर्ट पेश करती है और भारत में दो स्तर की पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश करती है, जिसमें एक हो जाता है जिला स्तर पर और दूसरा मंडल स्तर पर। तो जिला स्तर पे कहना था समिति का कि जिला परिषद की स्थापना की जाए और मंडल स्तर पे मंडल पंचायत की स्थापना की जाए। तो ये दो स्तरीय जो पंचायती राज की जो सिफारिश की गई थी वो अशोक मेहता समिति के द्वारा की गई थी, इसको भी याद रखिएगा। तीसरा है एजो सागर किससे जुड़ा है? काला सागर से, बाल्टिक सागर से, भूमध्य सागर से या फिर उत्तरी सागर से? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए काला सागर से। एजो सागर काला सागर से जुड़ा हुआ है। अगर आप इस मानचित्र में देखें तो काला सागर है और यहीं पे एजो सागर है। तो एजो सागर के लोकेशन या अवस्थिति को जरूर याद रखिएगा। ज्योग्राफिकल लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप मानचित्र या मैप के थ्रू, एटलस के थ्रू ज्योग्राफी का अध्ययन करते हैं तो आपको ये दिमाग में ये बैठ जाता है। तो काला सागर के पास ही एजो सागर है। दो, दोनों को याद रखिएगा, काला सागर को भी और एजो सागर को भी याद रखेंगे। नेक्स्ट है ग्लेशियर निक्षेप के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रयोग में नहीं किया जाता? Which of the following term is not used for glacial deposit? Moraine है, ड्रमलिन्स है, कैटल है या फिर स्कैरी है? इसका उत्तर बताइए। इसका उत्तर है ऑप्शन डी, स्कैरी को याद रखना है। स्कैरी दरअसल पथरीले द्वीप को हम लोग कहते हैं, जहां पे मानव जीवन यापन की संभावना काफी कम होती है। इसको लो सी स्टैक भी कहा जाता है। तो बेसिकली इसका मतलब हो गया कि वो सागरीय निक्षेप के द्वारा बनता है। तो स्कैरी का जो संबंध है वो सागरीय निक्षेप से हो जाता है, इसको भी ध्यान रखना है। बाकी मोरेन ग्लेशियल डिपॉजिट है, इसके अलावा ड्रमलिन ग्लेशियल डिपॉजिट है और कैटल भी ग्लेशियल डिपॉजिट ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है मैंने कि World Council of Churches, World Council of Churches का मुख्यालय कहाँ स्थित है? फिनलैंड, आइसलैंड, जेनेवा या फिर रूस? सही उत्तर बताइए। तो इसका उत्तर है option C, World Council of Churches का जो मुख्यालय हेडक्वार्टर है वो जिनेवा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में यानी कि लिक्विड स्टेट में होती है? Which of the following metal is in liquid state at room temperature? Radium, sodium, silicon या फिर पारा। तो ये तो बहुत आसान है, पारा को ध्यान रखना है आपको। तो पारा जो है कमरे के तापमान पे द्रव अवस्था में हो जाती है। नेक्स्ट है, भारत और अमेरिका के बीच पेस कार्यक्रम किस क्षेत्र की अर्थव्यवस्था के लिए शुरू किया गया है? स्वच्छ ऊर्जा, कपड़ा, व्यापार या फिर कृषि। तो भारत और अमेरिका के बीच पेस कार्यक्रम की शुरुआत की गई स्वच्छ ऊर्जा के क्षेत्र में। ये भी पूछा जा सकता है आप लोगों से कि भारत और किस देश के बीच आ, पेस कार्यक्रम की शुरुआत की गई है, तो यूएसए को आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? 1828 में, अठारह में, अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ पैंसठ में। इसका उत्तर है ऑप्शन सी, अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह जो कानून है वो बन जाता है। दरअसल याद रखना है कि ये जो कानून है वो डलहौजी के समय तैयार किया गया था, लेकिन जो पारित हुआ था वो कैनिंग के समय पारित हुआ था। उस समय भारत का कैनिंग वायसराय भी बन गया था, आखिरी गवर्नर जनरल आप कह सकते हैं और पहला वायसराय कह सकते हैं। तो कैनिंग के समय में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को पारित किया गया था, लेकिन इसका जो ड्राफ्ट है वो डलहौजी के समय तैयार हो गया था। बेसिकली आपको कैनिंग ही ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीति या शासन करो की नीति कब अपनाई? 1877 के बाद, 1833 के बाद, अठारह के बाद, सत्रह के बाद। तो फूट डालो और शासन करो की नीति अंग्रेज अपनाते हैं अठारह में, क्योंकि इस समय एक बहुत ही महान विद्रोह भारत में होता है जिसका नाम था अठारह का विद्रोह या अठारह की क्रांति। इस क्रांति में हिंदुओं और मुसलमानों ने बहुत ही एक साथ एकता प्रदर्शित करते हुए बढ़ चढ़ के भाग लिया। अंग्रेजों को अब ऐसा एहसास हुआ कि जब तक भारत के समाज में फूट नहीं डालेंगे तब तक हम यहाँ पे लंबे समय तक शासन नहीं कर पाएंगे। यही कारण कि जो अंग्रेज थे अब वो भारत में फूट डालो और शासन करो की नीति अपनाना शुरू कर दिए थे, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? पश्चिम एशिया से, पूर्वी एशिया से, केंद्रीय एशिया से या फिर दक्षिण एशिया से? तो आर्यों का भारत में आगमन होता है मैक्स मूलर के अनुसार सेंट्रल एशिया से, मध्य या केंद्रीय एशिया से होता है। वहीं अगर आप दयानंद सरस्वती को याद रखेंगे तो दयानंद सरस्वती के अनुसार जो आर्य थे वो तिब्बत से आए थे। और वहीं बाल गंगाधर तिलक का कहना होता है कि जो आर्य थे वो उत्तरी ध्रुव से या आर्कटिक क्षेत्र से आए थे। तो दोनों के मत को याद रखिएगा, ये कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है कि दयानंद सरस्वती के अनुसार आर्यों का जो आ, मूल निवास था वो कहाँ पे था और तिलक के अनुसार आर्य जो है वो कहाँ से आए थे या इनका मूल निवास कहाँ पे था। तो तिलक कहते हैं उत्तरी ध्रुव और दयानंद सरस्वती कहते हैं तिब्बत। नेक्स्ट है, भारत में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाला पुर्तगाली गवर्नर कौन था? Vasco da Gama, de Almeida, Albuquerque या फिर जमोरिन? उत्तर इसका option D, Alfonso de Albuquerque. Bharat में पुर्तगाली सत्ता की वास्तविक नींव रखने वाला पुर्तगाली गवर्नर होता है। आप में से कोई बता सकता है कि अल्बुकर्क भारत में पुर्तगालियों का वायसराय या गवर्नर जनरल बनकर के कब आया था? इसके गवर्नर की जो अवधि थी वो कब से कब तक थी? कोई बता सकते तो comment बॉक्स में बताइएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है और आप लोग अगर एक बार लिख दीजिएगा तो वो आपको याद भी हो जाएगा, तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, श्वसन का नियंत्रण मस्तिष्क के किस भाग द्वारा होता है? अग्र मस्तिष्क है, अनुमस्तिष्क है, मेडुला ऑब्लांगेटा है, स्टेपीज है। Respiration is controlled by which part of the brain? Front brain है या फिर सेरिबेलर है या फिर मेडुला ऑब्लांगेटा है या फिर स्टेपीज है? उत्तर बताइए। इसका उत्तर है ऑप्शन सी, मेडुला ऑब्लांगेटा को याद रखिएगा, जिसको कह सकते हैं कि ये निचला हिस्सा होता है मस्तिष्क का, ध्यान रखेंगे आप लोग। और दरअसल जो अनैच्छिक क्रियाएं होती है, श्वसन हो गया, छींक भी हम लोग देते हैं, वोमिटिंग कर देते हैं, ये सब मेडुला ऑब्लांगेटा से ही होता है। नेक्स्ट है, भारत में निर्वाचन आयोग किसके लिए चुनाव नहीं कराता है? संसद, राज्य विधानमंडल, राष्ट्रपति, राज्यपाल।
इसका उत्तर है ऑप्शन डी, राज्यपाल तो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, इसी कारण से इसके लिए चुनाव नहीं होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन मात्रा के अनुसार, है ना, कंपोनेंट के अनुसार मानव रक्त का सबसे बड़ा घटक है? तो which of the following is the largest constituent of human blood by volume, आपको बताइए component of human blood by volume. तो लाल रक्त कोशिका है, प्लाज्मा है, प्लेटलेट्स है या फिर श्वेत रक्त कोशिका है। तो बहुत ही आसान है, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, बी, प्लाज्मा को याद रखिएगा। नेक्स्ट है ऑटोमोबाइलों, मोटर कारों में हाइड्रोलिक ब्रेकों के कार्यक्रम वर्किंग पर निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत नियम लागू होता है या कौन सा नियम लागू होता है, सिद्धांत लागू होता है? Which of the following principle applies to the working of hydraulic brakes in automobiles, motor cars? आपको बताना है। आर्किमिडीज का नियम है, पास्कल का नियम है, अपोसियंस सिद्धांत है या फिर बर्नौली का नियम है। तो हाइड्रोलिक ब्रेक के संदर्भ में पास्कल का नियम थ्योरी काम आता है, ध्यान रखिएगा, प्रिंसिपल काम आता है। नेक्स्ट है प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? 1947 में, 1975 में, 1950 में, 1995 में। तो प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना वर्ष 1975 में की गई थी और 26 सितंबर को इसकी आप कह सकते हैं कि एक अध्यादेश के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और वर्तमान में ये जो बैंक है, ज़्यादातर जो बैंक है वो स्टेट बैंक के द्वारा ही प्रायोजित है या उनके द्वारा ही संचालित किया जाता है। लगभग सैंतीस सौ चौरासी के आसपास में इसका जो शाखा है वो हो जाता है। और इसका जो उद्देश्य हो जाता है वो बेसिकली कृषि को लेकर के होता है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को लेकर के होता है, व्यापार वाणिज्य उद्योग वगैरह, है ना, तो उनको ऋण या अन्य सुविधा वो दे सकते हैं। तो इसी कारण से ग्रामीण बैंकों की स्थापना भारत में की गई थी। नेक्स्ट है वृक्क यानी कि किडनी, इसकी क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई क्या है? पीसीटी है, ग्लोमेरुलस है, न्यूरॉन है, नेफ्रॉन है। The functional and structural unit of kidney is PCT, glomerulus है या फिर न्यूरॉन है या फिर नेफ्रॉन है। तो नेफ्रॉन हो जाता है, इसका उत्तर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट है दुर्गापुर इस्पात संयंत्र किसके सहयोग से स्थापित किया गया था? जर्मनी, ग्रेट ब्रिटेन, रूस या फिर फ्रांस। दुर्गापुर इस्पात कारखाने की स्थापना की गई थी ऑप्शन बी यानी कि ग्रेट ब्रिटेन के सहयोग से। और लगभग आप मान सकते हैं उन्नीस सौ उनसठ ही याद रखिएगा, 1959, उन्नीस सौ उनसठ में ब्रिटेन के सहयोग से इसकी स्थापना की गई थी, दुर्गापुर में किया गया था। और इसके बाद अगर देखा जाए तो बेसिकली इससे सवाल पूछा जाता है तीन बड़े जो आयरन और स्टील इंडस्ट्री है उससे। जैसे मान लीजिए कि एक भिलाई का पूछा जाता है। तो भिलाई वाले कारखाने की स्थापना होती है रूस के द्वारा। एक हो जाता है राउरकेला जो कि उड़ीसा में स्थित है, और राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना होती है जर्मनी के सहयोग से। और उसके बाद ये दुर्गापुर वाला याद रखिए ग्रेट ब्रिटेन के सहयोग से होता है ना। नेक्स्ट पूछा गया सबसे छोटी अंतस्त्रावी इंडोक्राइन ग्लैंड है, पीयूष है, परावटु है, अधिवृक्क है या फिर एड्रिनल है, अधिवृक्क एड्रिनल है या फिर वृषण है। इसका उत्तर है ऑप्शन है पिट्यूटरी या फिर पीयूष को याद रखिएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसको वास्तविक मजदूरी का प्रमुख निर्धारक माना जाता है? मुद्रा की क्रय शक्ति है, कार्य की प्रकृति है, अतिरिक्त आमदनी है या फिर कर्ज है। तो ये तो बहुत आसान सवाल पूछा गया इकोनॉमिक्स का, मुद्रा की क्रय शक्ति। तो मिक्स प्रश्नों का 20 सेट मैंने आज करवाया है। फिर आप लोगों से अगले वीडियो में मुलाकात होगी। आप सब लोग कंटिन्यूअसली वीडियो को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।